सब्सक्राइब करिया है फाइस्टी चैनल को बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटिस वीडियो अपडेट सबसे फ़रे पाने के लिए हलो फ्रेंट्स दिस लरित कुमार फ्राम हाई फाई इस्टी चेंजिंग दा वे आफ एजुकेशन फ्रेंट्स आज बहुत जबड़ जस्त तरीके से हम लोग सिंपल इंट्रेस्ट और कंपाउंट इंट्रेस्ट से पढ़ने वाले हैं मेरे दोस्त याद रखना इस वीडियो स से आपका SI और CI दोनों का कॉंसेट एकदम किलियर हो जाएगा मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं कि आज तक आपने इस तरीके से सिंपल इंट्रेस्ट और कंपाउंड इंट्रेस्ट को नहीं पढ़ा होगा एक कॉंसेट बताऊंगा मेरे दोस्त क्या बताऊंगा एक कॉंसेट में आपको बताऊंगा चाहे वह आपको सिंपल कंपाउंड इंट्रेस्ट पूछे चाहे आपका सिंपल इंट्रेस्ट पूछे चाहे आपका प्रिंसिपल पूछे चाहे एमाउंट पूछे आप चारों कुष्चनों का एंसर एक कॉंसेट से दे पाओगी मेरे दो वीडियो को जल्दी से सेर कर दीजिए और कांसेप्ट इतना जबर जास सिखाऊंगा कि लाइप में कभी भी नहीं भूल पाऊगी जैसे छोटे बच्चों को सिखाते हैं एबी सीडी छोटे बच्चों को सिखाते हैं ठीक उसी प्रकार मैं आपको बताऊंगा क्लियर लेकिन उससे पहले टॉपिक सुरू करने से पहले छोटी छोटी बाते जान लीजिए कि रेट क्या होता ए क्या होता एमाउंट क्या होता प्रिंसिपल क्या होता यह सब चीजे आप लोग जान लीजिए और याद रखना यह आपकी क्लास सिंपल इंट्रेस्ट और कंपाउंड मिलकर ये question आपको यहाँ पर बताना पड़ेगा ठीक है ना देखिए इन चारो caseों में कुछ चीजी कामन होती है जैसे मैंने कई बार आपको बताया एक होता है A एक होता है P और एक होता है R एक होता है T केवल इतनी बाते याद रखना है A से हमारा amount होता है जिसको हम लोग क्या बोलते है Mr. धन बोलते है क्या बोलते है सर तो Mr. धन बोलते है P से principal होता है जिसको हम लोग मूल धन बोलते है और R से हमारा rate होता है जिसको दर बोलते है T से time होता है जिसको समय बोलते है बस खत्म बस खताम इतने चीजे जानते हो तो आप अच्छे से आप समझपाओगे और एक होता है SI क्या होता है SI जिसको साधारण व्याज या Inglis में Simple Interest बोलते हैं Inglis में क्या बोलते हैं? Simple Interest बोलते हैं एक होता है CI जिसको चकप्रधी व्याज या हिंदी में इसको हम लोग चकप्रधी व्याज या इंगलीस में इसको हम लोग compound interest बोलते हैं क्या बोलते हैं compound interest बोलते हैं चलिए अब यहां से एक बात और सीख लीजिए एक बात यहां से और सीख लीजिए अब देखिए हम क्या सीखेंगे ठीक है ना इतनी चीजे देखिए साथ में नोट करते हुए चलना मेरे दोस्त साथ में नोट करते हुए चलना अभी स्कीन के ओपर कुश्चन आते रहेंगे और देखना देखना मेरे दोस्त एक कुश्चन में आप बताऊंगा क्या एक कुश चनाप अपने आप से करने वाले हो वो भी मात 30 सिकन में उडा के रख दो गे यह उडा के रख दो गे कुश्चिनों को देखो बात करें दर की किसकी बात करेंगे दर की जो बहुत ज़्यादा अहम रोल अदा करती है इस टॉपिक में दर हमेशा दर आपकी जैसे कह दिया 20% है किसमें 20% याद रखना जब दर आपको दी होगी उसको आपको fraction में बदलना है उसको आपको भिन्य में बदलना है तो 20% को भिन्य में बदलेंगे याई 20 बटे 100 इसका मतलब कितना हो गया 1 बटे 5 कितना हो गया 1 बटे 5 बस यहाँ से सोड़ा समझ लीजिए जैसे मैंने कह द 15% तो 15% का मतलब 15 बटे 100 इसको काटेंगे तो 5 तिया 15 और 5 दुन्य दस 3 बटे 20 बस पहला काम पहला काम आपको इसको किसमें कनवर्ड करना है भिन्य में कनवर्ड कर लेना जितनी भी दर दी होंगी उसको भिन्य में कनवर्ड करते हुए चलना है ठीक है ना इतनी बास समझ हो दोनों क्या होंगे सर दोनों बराबर होते हैं एक साल का SI ले लो साधरल व्याद एक साल का compound stress ले लो चक्वर्धी व्याज दोनों बराबर होंगे साथ में note करते हुए चलना क्या करते हुए चलना note करते हुए चलना समझ में 110 परसेंट आएगा और इससे एक question first semester में जरूर पूछा जाएगा चाहे simple interest से पूछा जाए और चाहे compound interest से पूछा जाए एक question जरूर से जरूर आएगा मात्र दो वीडियो में मात्र दो वीडियो में ये concept एकदम से clear हो जाएगा और याद रखना मैं आपको type wise ले चलूँगा नहीं जा रही है ठीक है ना तो आप लोग भाई अपना support करिये और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को share करके like जरूर कर देना clear है देखिए अब एक बात समझिए अगर एक साल की बात करेगा किसकी एक साल का तो हमको बता है एक साल का चाहे CIE हो और चाहे क्या हो SI हो उसको हम लोग अच्छे से गड़ना कर सकते है क्योंकि वो नों दोनों तो equal होने है लेकिन जैसे हम दो साल में आ जाएंगे क्या जाएंगे दो साल में आ जाएंगे कब आपको पता है दो साल चक ब्रधी व्याज हम याद रखते हैं दो नुपात एक अगर CIE की बात करेगा तो हम याद रखते हैं दो नुपात एक लेकिन अगर simple interest की बात करते हैं simple interest की तो हमको P into R into T लगा के रखना पड़ता है ठीक है न इतना समझ गये न अब देखो इसका concept क्या होता है इसका concept देखिए क्या होता है और गर्दा उड़ा देगे कसम महाकाल की गर्दा उड़ा देंगे question की ठीक है न देखिए question क्या कह रहा है पहले मैं आपको concept से ले चलूँगा मेरे दोस्त किस से concept से मैंने एक question कह दिया कि P आपका कितना है principle आपका 1000 रुपए है और rate आपकी कितनी है 10% है time आपका कितना है 2 वर्स है आपसे question पूछा गया कि पहला question SI बताओ क्या बताओ SI बताओ दूसरा question यहां से बन सकता है CI बताओ तीसरा question बन सकता है आपका अंतर बताओ दोनों का अंतर बताओ difference बताओ दोनों का और चोथा question बन सकता है amount बताओ यानि कि मिस्रधन बताओ यह चार ही question यहां से उठते हैं बस यह चार ही question यहां से उठते हैं हाँ वो दर की बात अलग है वो दर पूछ लेगा, समय पूछ लेगा, उसकी बात अलग है, उसकी भेह में टिरिक लेकर आऊँगा, कल की वीडियो में वो उसकी टिरिक बताऊँगा, टोटल वीडियो में आज 10 कुईस्चन करूँगा, 10 होजबर जस्त होंगी, पहले इसको concept से समझ लीजिए, पहले इसक समझा रहा हूँ, इसको कुछ ने, इतने में solve करेंगी, इतने में solve करेंगी, लेकिन पहले इसको concept से समझेना जरूरी है, आपको पता है, simple interest बराबर क्या होता है, P into R into T बटे का 100, यह होता है, simple interest का formula, यह तो होता है, principle कितना है, 1000, तो रखेंगे 1000, rate कितनी है, 10% समय है, दो से बटे में कितना हो जाएगा, 100, दो जीरो सी दो जीरो कड़ें, दस दहम 100, सो दुनी 200, SI कितना आगया, 200 आगया, SI कितना आगया, 200 आगया, अब बात करें CI की, CI का formula होता है, A बाराबर P, 1 प्लस R बटे 100 की पावर N, यही तो होता है, A हमको ग्याद करना, P कितना आया है, principle है हमारा 1000, और 1 प्लस R रेट है हमारी कितनी, 10 बटे का 100 की पावर 2, इसको काटेंगे, तो 10 टाइम में चला जाएगा, 10 से कम 10, 11 बटे 10, तो आजाएगा मेरा 1000, गुडे 11 बटे 10, गुडे 11 बटे 10, अब दो बार लिखा, क्योंकि 2 जीरो है, 1, 2, 1, 2 कड़ गया, 11 दहम 110, औ अगर 11 से मल्टिप्लाई कराओगे, तो भई कितना हो जाएगा, जरा बता दीजिए, 1, 0, 1, 1, 1, 1, 0, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 2, 1210, कितना आगया, 1210, एक की वेल हो आगई, 1210, अब आपको SI बताना था, तो हमको पता है, यह amount आया है, यह Mr. धन आया है, अगर इससे मूल धन घटा देंगे, 1000 घटा देंगे, तो हमको SI बता तल जाएगा कितना है, 210, SI कितना है, 210, यह काम आपको करना है, यह काम आपको करना है, क्रास लगा दो, क्या लगा दो, क्रास लगा दो, हम यह काम नहीं करेंगे, तो सर क्या काम करेंगे, जरा समझ लो, जरा समझ लो, answer देख लेना SI आ रहा है 200 CI आ रहा है 210 इसको देखना concept trick अच्छे से समझ लेना concept trick आप लोग अच्छे से समझ लेना देखिए यह आप लोग इसकी insert लीजिए पहले और आपको इससे मिलाना है आपको इससे मिलाना है answer को दिमार्ट में solve करके रखना answer को दिमार्ट में set करके रखना अभी देखना इसको कितनी जबर्जस्ट तरीके से सीखेंगे कितनी जबर्जस्ट तरीके से इसको सीखेंगे जब 2 साल की बात करेगा भाई 2 साल की बात करेगा तब आपको 4 खाने बनाने हैं आपको 4 खाने बनाने हैं दो साल की बात करेगा, चार खाने बनाने हैं, इसमें रखेंगे P, प्रिंसिपल, यह A हो गया, और यह A हो गया, और यह B हो गया, नहीं समझें, यह होता है हमारा क्या, सिम्पल इंट्रेस्ट, और चक्वर्धी ब्याज, यह एक साल का होता है, कितने का होता है, एक साल का होता है, यह जो आपको दोनों A दिख रहे हैं, यह एक साल के होते हैं, और नीचे जो B दिख रहा है, यह हमेंसा अंतर होता है, यह सिम्पल इंट्रेस्ट, यह चक्वर्धी ब्रियाज और साधारेज के अंतर होता है principal याँनी कि यहां पर मूल धन होता है क्या होता है यहां पर मूल धन होता है बस खतम काम question कितिना था 1000 रुपे principle कितिना था 1000 अब 1000 यहां पर रख लेंगे और दर कितनी थी 10% इससे पहले वाले एक्जामपल बता रहा हूँ 10 कितनी थी राय रेट कितनी थी 10% 10% को फ्रेक्षन में बदलना है तो 10 फ्रेक्षन में बदलेंगे तो बटे का 100 कितनी बार गया 1 बटे 10 आ गया बस काम खतम अब काम खतम question का sir question का काम खतम बताईए दूसरा question देखो इसका निक जाएगे एक बटे 10 बस काम खतम 1000 का एक बटे 10 निकाला लेंगे तो कीतना आ जाएगा 100 यसवरीधार का 100 का एंबस का 10 बस कुश्चन लग गया question लग गया आप से question 4 पूच सकता है कौन कौन से एक तो साधारण ब्याज बताईए दूसरा चकवर्धी ब्याज बताईए तीसरा साधारण ब्याज और चकवर्धी ब्याज का अंतर बताईए डिफ्रेंस बताईए मेरे दोस्त तो डिफ्रेंस बताईए और चोथा क्या पूछ लेगा amount बताईए यह अनि मिस्षृधन बताईए पहला question साधरण ब्याज कितना है तो आपको पता है एक साल का साधरण ब्याज चक्क ब्रदी ब्याज बराबर होता है यह होगए आपका साधरण ब्याज कितना आगया सव आगे आपका साधारल ब्याज समझते जा न अगर पूँचेगा एक साल का चक्रवर्धी ब्याज कितना है तो सवे होगा एक साल का चक्रवर्धी ब्याज लेकिन अगर दो साल का चक्रवर्धी ब्याज पूँचेगा तो इन ए ए प्लस ये जो आपको दिखना नीचे तीन खाने इसको जोड़ देना बस सव सो दो सो दस कितरा हो गया 210 ये हो गया दो साल का आपका compound interest दो साल का हो गया compound interest तीसरा अब SI और CI का अंतर बताना है नीचे हमेशा जो आएगा जो चोथे खाने में आएगा ये हमेशा अंतर होता आए 10 क्या हो गया आपका अंतर हो गया difference हो गया 10 का अब amount पूछा तो amount का मतलब पूरा जोड़ देंगे बस एक हजान में 200 जोड़ेंगे 1200 में 10 जोड़ेंगे तो 1210 amount कितना आ गया 1210 मिला लीजी भाई मिला लीजी क्या आपका answer आ रहा है 200 आपका आ रहा था SI 2 साल का आ गया दो साल का 200 अगर एक साल का compound interest हो है तो दो साल का 210 वो इस तरफ लिखा है और मेरा अंतर कितने का है 10 का है और पूछा गया है कि amount कितना है तो total होता है मेरा amount हो गया 1210 का समझ गये ने समझ गये अच्छा एक और example से एक और example से और अच्छे से समझ में आ जाएगा देखे अभ अभी कुष्चन आएंगे अभी कुष्चन आएंगे और गारंटी के साथ कह रहे हैं दोस्त यह सब आप अपने मन में solve कर पाऊगी यह सब आप अपने मन में solve कर लोगे गारंटी से कह रहे है ठीक है ना देखे अगला कुष्चन कह दिया अगला कुष्चन कह दिया 2000 का 2000 का कि दरसे 2ह का यह कुष्चन आ गया 2000 का 20% कि दरS Now का क्या-क्या बताना है सिंपल उंट्रेस्ट बता दो चकविडिदि व्याज बता दो है माउन्त बता दो और अंतर इस कविदिब्ल यहां बताद दू चार कीश्चन यहां से बन सकते हैं चलीए देखिए देखिक कैसे चार खाने बना लिए, अब समझो यहां पर, यहां रखेंगे, वो हमेशा मूल धन रखेंगे, पहले खाने में हमेशा मूल धन रखेंगे, मूल धन कितना है, 2000 यहां पर मैंने रख दिया, अब जो दर है, उसको fraction में बदलेंगे, भिन में बदलेंगे, 20% इसको भिन में बदल होगे तो कितना हो जाएगा दो हजार का एक बटे पांच नहीं पता है तो निकाल सकते हो दो हजार का एक बटे पांच पांच ओके बीस चारसो एक कम चारसो यहां पर लिखना है और यही चार सो आपको यहां पर लिख देना है बस अब चार सो का एक बटे पाँच निकालो तो पचार सो का एक बटे पाँच निकालो तो पचार सो का अगर एक बटे पाँच निकालोगे तो कितना आ जाएगा पचार सो का अगर एक बटे पाँच निकालोगे तो कितना आ जाएगा 2000 में 800 जोड़ोगे 880 इमाउंट आगे आपका 2880 उसके बाद बात करें SI compound interest कितना है हमेशा नीचे के 3 खाना ही आपका चक्रवर्धी व्याज होंगे 400-400-800 800 में 80 जोड़ोगे 800-C आगे आपका compound interest CI की बात करें तो CI 4-400 कितना आगे 800 आगे low answer आगे देखे वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को like कर देना वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को like करके share कर देना फटाक से गारंटी देता हूँ ऐसा concept आपने कभी नहीं पढ़ा होगा ठीक है ना 4 खने याद रखने है बस आसानी से 4 question का answer दे दिया देखे अभी मैंने दर दर और समय वाले question आपको नहीं बताएं कि दर कैसे निकालेंगे समय कैसे निकालेंगे उसका concept लग है trick से बताऊंगा सब कुछ trick बहुत logically चीज में आपको बताऊंगा इतने में question solve करोगे और 30 second भी नहीं लगएगा आप answer दे दोगे दुनिया का कोई भी amount हो कोई भी principle हो या कुछ भी पूछेगा तब आप आसानी से उत्तर दे पाऊगे चलिए फिर अगला question अगला question देखते हैं उसको आप खुद से बताओ खुद से बताओ इतनी मैं आपकी preparation करा दूँगा इतनी में तयारी करा दूँगा कि कोई भी question पूछ ले आप आसानी से लगा पाऊगे ठीक है ना आप आसानी से लगा पाऊगे देखिए अगला question कह दिया principle है आपका 25 principle है आपका 25 rate है आपकी 5% और समय है आपका दो अर्स समय आपका दो अर्स और आपको बताना क्या है एक तो C.I.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E चलिए जिनकी समझ में नहीं है एक बार और समझे दो साल मैंने देखा दो साल देखा चार खाने बनाने है एक दो तीन और चार ये मैंने बना दिया अपने चार खाने हमको सबसे पहले दर को किसमें करना फ्रेक्षन में भिन में तो पांच बटे कितना हो जाएगा सव काटें दो एक बटे कितना हो जाएगा 20 बस यहां पर लिक्हेंगे यह बटे 20 और यह पर लिक्षेंगे एक बटे 20 अब। फ्रिंसफ्पल कितना है फचीस स्ट है तो फचीस सड़्य Vive Pride को कितना हो जाएगा बताателей numbmbt 270 का गया 120 आगे, अगए 20 का 20% निकालेंगे, to 120 आ ठीक है ना, अब क्या करेंगे जरह बताओ, अब क्या करेंगे, अब क्या करेंगे भर 125 आगो कितना आएगा, 125 आएगा, मैं 2 से काटेंगे तो 2 2 2 4, 2 25, 125 125 लेंगे, एको पचीस इधर अब एको पचीस का एक बटे बीस निकालेंगे 25 का एक बटे बीस निकालेंगे तो 5,4,20 5,20 25 25 से काटेंगे तो 4!24 ,4 दुनिया चारपचे 20 6,25 कितना आ गया 6.25 आ गया बस चाहे जो पूछे सबसे पहले CIE पूछा है तो ये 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 तीन खाने CIE होते हैं 125, 125, 250, 250 में 6.25 जोड़ोगे 256.5, 256.25 आपका आगस CIE SI कितना है, 125, 125 कितना हो गया 250 हो गया, 250 हो गया, amount पूछा है सब को जोड़ो, 2500 में आप कितना जोड़ोगे 250, तो 25, 27, 27, 250 में 6.25 जोड़ोगे 27, 250 में 6.5 जोड़ोगे, 27, 256.25 अब पूछा आपका अंतर, तो नीचे जो आया, वो हंतर 6.25 ये होगे आपका अंतर 6.25 ये होगे आपका अंतर देखिए, आसानी से solve कर लिया आसानी से solve कर लिया, केवल इतने में मैंने concept लगा दिया, और मेरा answer आ गया है अगला एक और, एक और मेरे दोस्त, केवल एक और एक और में अपनी trick confirm करेंगे, उसके बाद सीधे question के उपर पहुँच जाएंगे उसके बाद सीधे question के उपर पहुच जाएंगे, concept सिखाने की courses कर रहा हूँ भाई, पहले मैं आपको 15% time दे दिया गया दो वर्स, question है SI बताओ, साधरण व्याज, फिर CI बताओ, फिर आपको अंतर बताना है, अंतर नहीं की difference आपको बताना है, difference बताना है उसके बाद आपको amount बताना है लग जाएंगे, जल्दी से लग जाएंगे 30 second में गरदा उड़ा के रख दी, जो कुईशन का 30 second मातर, भई मेरे 30 second कसम महकाल की आप अच्छे से लगा पाओगे देखिए, दो वर्स, पता है 4 0 बना लेंगे 4 खाने बना लेंगे मैंने बना लिया, 4 खाने 4 खाने मैंने बना लिया सबसे पहले, गर को fraction में बदलेंगे, तो 15 बटे कितना हो जाएगा, 100 काटेंगे 5 3, 15, 15, 10, 3 बटे कितना हो गया 20 3 बटे 20 यहां लिखेंगे, 3 बटे 20 यहां लिखेंगे, सबसे पहले खाने में principle रखते हैं, 8000 इसमें रख देंगे, 8000 अब 8000 का 3 बटे 20 निकालेंगे, तो कितना हो जाएगा 8000 का 3 बटे 20 निकालेंगे, तो कितना हो जाएगा, 1200 कितना हो जाएगा, 1200 और 1200 इसमें, तो 1200 इसमें अब 1200 का 3 बटे 20 निकालेंगे, जल्दी से निकाल के बताइगे 1200 का 3 बटे 20 जितने question इधर लिखे हैं 4 की answer बताईए जल्दी बताईए 4 के answer कितना हो जाएगा बही जल्दीसे बताईए 4 की answer कितना हो जाएगा जल्दीसे बताईए 4 का answer very good देखिए सबसे पहले बात को CES की तो CES पता हैं यह जोड देंगे थो एक साल का 121200 कितना हो गया 2400 हो गया 2400 compound interest में ये तीनों को जोडते हैं 1212 2400 2580 compound interest कितना आ गया 2580 और हमको difference बताया था अंतर हमेशा नीचे वाला होता है अंतर कितने का हो गया 180 का amount पूछे सब को जोड़ लो 8000 में आप लोग कितना जोड़ोगे 8000 में आपको वो सब नहीं लगाना है आपको ये चीज फालो करनी है ठीक है ना समझ में आ गया एक और only एक और concept clear करने के लिए केवल एक और बस एक और और जल्दी से बीडियो को share कर दीजी उसके बाद question पर आ रहे है जल्दी से question को आ रहे है भई बीडियो को फटाक से share कर दीजी एक और एक और सर केवल एक और चलिए देखी एक और देखते हमारा क्या हो जाएगा अच्छे से उसको समझने का प्रयास करते हैं देखी अगला जैसे मैंने कह दिया अगला कह दिया मैंने जैसे कि 35 है आपका P 35 है और रेट आपकी 10% है टाइम आपका 2 वर्स है तो चारों के उत्तर पताओ क्या हो जाएगा चारों के उत्तर बता दीजिए जल्दी से क्या हो जाएगा इस और को इसको भी सीख लेते हैं चल्दी से हमको 2 वर्से पता चल गया सबसे पहले फ्रेक्शन को किसमें बदलेंगे भिन में तो एक बटे कितना आएगा दस आएगा बस चार खाने बन लिएगे एक बटे दस यहां पर लिख लेंगे अगर 3500 का एक बटे दस निकालेंगे तो जल्दी से निकाल के बतादी कितना आ जाएगा 3500 का इसनी कीतना आएगा सत्तर यानि कि SI कितना आ गया 700 आ गया CI की बात करें तो ये और ये तीन जोड़ेंगे 35 उनना सत्तर 735 CI कितना आ गया 735 अंतर की बात करें तो अंतर आ गया 35 एमाउंट की लग गया अब बात करेंगे कुश्चनों की आप कुश्चनों से चलेंगे ठीक है ना अब कुश्चनों से चलेंगे आई होप कि आपको यह सब किलियर हो गया होगा अब बात करेंगे कुश्चनों की कुश्चन लगाते हुए चले जाएंगे ठीक है न चलिए अब किसकी बात करेंगे question की ओके चलिए question लगाते हैं question लगाते हैं और देखते हैं question हमला क्या कह रहा है उसको अच्छे से clear करते हुए जाएंगे मजेदार तरीके से उसको लगा के जाएंगे question पहला screen के उपर आ चुका है कहा गया सूसरी संध्या 12% परतिवारसी की दर से दर कितनी है दर कितनी है तो दर दिया गया है 12% ठीक है न कहा गया दर से साधरर बेच पाने के लिए रासी कितनी है 31,400 प्रिंसिपल है 31,400 ठीक है न उसके बाद कहा गया, दो वर्स के लिए जमा करती हैं, कितने वर्स के लिए, दो वर्स के लिए जमा करती हैं, आपको बताया गया, दो वर्स के अंत में कुल कितनी रासी मिलेगी, कुल कितनी रासी मतलब की मिस्रधन बताना है, क्या बताना है, मिस्रधन बताना है, बस, लगा दीजे question समझे पहला number question दो और से पता हैं दो और से पता हैं चार 0 बना लेंगे चार खाने बना लेंगे बस काम खतम दर कितनी 12% और 12% को जब भिन में बदलोगे तो 12 बटे 100 संवाओ काटेंगे two चार बारा व चार और दो पंचीर 1050 दो थिंया च्हहे और दो दूनी चास 2,5 दस तीन बटे कितना आ गया पचीस आ गया तीन बटे में पचीस हैं लिखेंगे और तीन PayPalけて लिखेंगे यहां पर रखेंगे ृधा कितना हो जाएगा 31,400 31,400 का 35-25 निकाल के बताइए 31,400 का 35-25 शक्तीस निकाल के बताइए कितना हो जाएगा 5-25 5-35-0 फिर 5 से काटेंगे 5-5 5-25-35-32 recessivas 25-3 25-35-35 representation रादी दिये तीन छंग ठाला के याठ असी लाग एग तीनों पच्ची पंद्रा एक सोला कछे याउसी लाग एग तिन निच्छे एक साथ और तीन एक कम तीन 37 अरशठ 37 अरशठ दो बार इतनी समें लिख लिए अब इसका 37 अरशठ का आप लोग एक बटे 25 निकाल के बताईए 366 का एक बटे 25 निकाल के जल्दी से बता दीजे भाई जल्दी देखी कालकुलेशन तेज होनी चाहिए कालकुलेशन तेज होनी चाहिए तभी आप लोग बता सकते हो तभी बता सकते हो कितना हो जाएगा जल्दी से बता दीजे भ को जोड़ दो यह सब को जोड़ दो आपका मिस्तधन आ जाएगा इसको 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 और इसको सब को जोड़ के एंसर बता दीजी कितना आएगा एंसर फटाक से बता दीजी भाई कितना आ सब्सक्राइगा कि यह ए वेरी गुड एंसर आ रहा है उनता जीरो सत्तर पॉइंट पाँच उन्तालीस अजार सतर रुपे पच्चास पेसे मेरा एंसर आ रहा है उन्तालीस हजार सत्तर रुपे 50 पैसे मेरा answer आ रहा है भाई 30 सिकन में उड़ा दिया 30 सिकन में question को उड़ा दिया मातर 30 सिकन में question को उड़ा दिया है ठीक ना अगले question पर पहुंचते हैं अगले question पर पहुंचते हैं question देखिए क्या कहा गया आए और उसको अच्छे से लगाने का प्रियास करते हैं उसको अच्छे से लगाने का प्रियास करते हैं चलिए अगला कुश्चन अगला कुश्चन देखते हैं हमारा क्या हो जाएगा क्या अगला कुश्चन देखते क्या हो जाएगा कुछ भी पूछे कुछ भी पूछे मात्र 30 सिकेन में उड़ा देंगे चाहे जो कुछ हमसे पूछे देखिए कुश्चन कहा गया है कि 1500 रुपए का दूसरा नमबर कुश्चन कहा गया 1500 रुपए का 11 पर्सेन्ट वारषि की दर से 11 पर्सेंट की दर से 11 पर्सेंट दो वर्स का चकवरदी ब्याज और साधरर ब्याज में अंतर बता ना है लँग जये काम पे काम पे लँग जये जल्दी से बता दीजी कितना आयेगा उत्तर कितना आएगा जल्दी से बता दीजी 30 seconds का answer गें 30 seconds का question को तीस सिकन में लगा दूगे कितना है 1500 कितना है 1500 अब इसको 11 बटे कितना है 100 बस दर कितनी हो जाएगी 11 बटे 100 यहां हो जाएगा 11 बटे 100 अब हम क्या करेंगे इसको 15 100 का 11 100 निकालेंगे इसको काटेंगे तो कितनी बार चला जाएगा जरा बता दीजी कितनी बार चला जाएगा बाई जल्दी से बताए जल्दी से कितना हो जाएगा 11 बटे 50 कितना बचा इसको काटेंगे तो 20 से कम हो जाएगा खतम कुश्चन को कुश्चन को कुश्चन को अच्छे से लगा दिया ठीक ना चलिये अगला कुश्चन आप लोगों किस्की तुप ऊपर आ रहा है कुश्चन देखें क्या कह रहा है उसकी भावनाओं को समझिए और और लगाने का प्रयास कीजिए भाई मजे के साथ पढ़िए किसके साथ मजे के साथ पढ़िए कंसेप्ट के लियर होना चाहिए आज तक आपको ऐसी ट्रिक भाई किसी ने नहीं बताई होगी देखें बहुत महनत लगती है ना ट्रिक बनाने में बहुत महनत लगती है सब काम आ लोगों के लिए करते हैं और आप क्भी आ आते हैं विडियो देख लेते हैं लेकिन like को share करना भूल जाते हैं जो कि बहुत बूरी आदत है आपको video देखना आगर कुछ भी आपको video से बिले तो video को like कर देना share जरूर कर देना ठीका न अगला question आ रहा है अगला questionable क्या कह रहा है उसको लगाने का प्रयास केज़े कुउस्चन कहा गया है बारा हजार का लोपे क्या धिया गया प्रिंसपल दिया गया बारह हजार का 24% की दर से दर कितनी है 24% 24% की दर से 2 वर्स का साधारण ब्याज बताईए 2 वर्स का साधारण ब्याज बताईए आसानी से लग जाएगा 2 वर्स देखा 4 0 बनाएंगे 4 0 बनाएंगे बस खतम कुश्चन इसमें प्रिंस्पल लखेंगे कितना है 1200 और 24% को अगर भिन में बदलेंगे तो 24 वटे हो जाएगा 100 1 2 1 कम 2 2 दुनी 4 यहाँ काटेंगे तो 2 5 10 0 2 चंग 12 और 25 दुनी 50 6 वटे कितना आगिया 25 6 वटे आगिया 25 6 वटे 25 यहाँ पर लिखेंगे अब 1200 का 6 वटे 25 निकालेंगे जल्दी से बताइए 1200 का अगर 6 वटे 25 निकालोगे तो कितना हो जाएगा फटाक से बताइए 25 पांदुनी 10 5 चुके 20 0 काटेंगे तो 5 चुके 20 4 वटे 25 चालिस बताइए जल्दी से कितना बताइए 48 48 के 88 यहाथ हासिल आगिया 4, 24, 24, 28 28 इधर और 288 इधर अब 288 का 11 वटे 25 निकाल के बताइए 288 का जल्दी बई करिए 288 का 11 वटे 25 निकाल के बताइए 288 का 11 वटे 25 निकाल के बताइए कितना हो जाएगा साधार ब्याज दो सालों का बारा सो रुपए मुलधन है और चौबिस परशंट दर है तब ठीक है न अगला कुश्चन देखते हैं अगला कुश्चन देखते हैं देखी केल मैं आपको आज दो साल की बात बता रहा हूं अभी कांसेप्ट किलियर हो जाएगा अभी कांसेप्ट चेंज भी होगा जब तीन साल की बात करेगा तब भी कांसेप्ट किलियर हो जाएगा तब भी कांसेप्ट किलियर हो जाएगा देखें आप लोगों की कैलकुलेशन तेज होनी चाहिए क्या कैलकुलेशन तेज होनी चाहिए आप देखें जब गुला भाग क किसकी बात आती है वर्ग निकालने की बहुत से मेरे साथी वर्ग निकालने में कन्फ्यूज हो जाते हैं एक ट्रिक बताऊंगा एक से लेकर 990 का वर्ग मात्र एक सिकेंड भी नहीं लगेगा आप लोग निकाल लोगे एक सिकेंड भी नहीं लगेगा निकाल लोगे आपको व कितना होता शोला होता है पांच कवर्ग 25 होता है छे कवर्ग 36 होता है साथ कवर्ग 49 होता है आठ कवर्ग 64 होता है नौ कवर्ग 81 होता है बस इतना पता तो काम खतम देखिए पहले बात कुरूं मैं 12 कवर्ग कैसे निकालोगी इसके तीन तरीके होते हैं क्या तीन तरीके होते ह इसके बस कैसे सबसे पहला तरीका होता है इकाई का वर्ग सबसे पहला तरीका होता है इकाई का वर्ग लिख भी ली सकते हैं आप दूसरा तरीका होता है इकाई गुड़े दहाई और गुड़े होता है दो और तीसरा होता है दहाई का वर्ग तीसरा होता है दहाई का वर्ग बस काम खतम, तीन चीजे पता काम खतम, एकाई के हैं, दो हद लो का वर्ग की तना होता है, चार, पीछे से लिखते हूए आएंगे, पहला चीज के लिए, दूसरा तीज एकाई गुड़े दाही गुड़े दो, दो एक कम दो दो दुनी चार और एक का स्क्वार कितना होता एक काम खतम 144 ऐसे बात करो 14 के अवर्ग की तो चार का इकाई का वर्ग 4 चोके 16 का 6 हासिल आ गया एक 4 एक कम चार दुनी आठिक 9 एक का वर्ग 196 ऐसे बात करो मैं 25 की तो 25 का कितना हो जाएगा 25 के 5 हासिल आ गया 2 5 दुनी 10 दुना 20 22 का 2 हासिल आ गया 2 2 दुनी 4 चार दो 6 625 कितनी भी संख्याओं का अच्छा मान लीजे मैं यहां पर 89 का निकालू 89 का तब कितना हो जाएगा 8 ठाई 64 के 4 हासिल आ गया 6 8 नो 72 72 दुना 144 144 144 के 8 हासिल आ गया चोधा 89 81 84 में चोधा जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा 4 एक 5 और 8 ठीक 9 95 84 95 84 आ जाएगा 98 का ओवर ठीक है न अच्छे समझना है आपको बस यह सब कैलकुलेसन होती है यह सब आपको सीखना पड़ेगा यह सब आपको अच्छे से सीखना पड़ेगा देखी किसी भी कुईस्टन को भाई मेरे लगाने में अगर उसको ट्रिक से सॉल्व करना है तब आपको और कैलकुलेसन तेज होनी चाहिए आपकी कैलकुलेसन तेज होनी चाहिए बस ठीक है देखिए एक और मैं तरीका बताता हूँ अगर किसी संख्या को सौ से मल्टिप्लाई करते हैं जैसे मैंने कह दिया 104 गुड़े 106 104 गुड़े 106 अब अगर किसी भी संख्या को आप इस तरह से मल्टिप्लाई करने जाओगे तो बहुत तीन छे इस टेप में साल्व होगा नहीं एक लाइन में इकाई इकाई का गुड़ा 6 चाहू के 24 बस अब चाहें आप इधर वाले का संख्या को जोड़े जीए चाहें आप इधर वाली संख्या को जोड़े जीए बस 106 कितना हो गया 16 हो गया 10 और 4 कितना हो गया जारा बता दीजे भाई 10 रुके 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 यहां थोड़ा सा mistake हो गया ठीक है न देखिए यहां पर आपको देखना है यह 100 से कितना जादा है 4 जादा है यह 100 से कितना जादा है 6 जादा है 6 4 कितना हो गया 24 हो गया अब यहाँ पर आपको लिखना है 10 6 कितना हो गया 16 हो गया 10 6 16 हो गया 1 0 बढ़ा लेंगे 16 0 24 आजाएगा राइट एंसर देखिए यह सब आपको अच्छे से समझ आना चाहिए यह सब कैलकुलेसन होती है मेरे दोस्त चलिए वैसे यह सब बहुत से चीजे हैं जो आप अभी सीखोगे लेकिन उससे पहले कुश्चन लगा लेते हैं उससे पहले कुश्चन लगा लेते हैं अब अगला कुश्चन आ रहा है अगला कुश्चन टाइप बदल के आपके स्क्रीन के सामने आ चुका है अब दर बताने के लिए वो ट्रीक तो मैं आपको कल दूंगा, लेकिन कॉंसेट से आप लगा के प्रियास करिए, दीपक ने कितने रुपए भाई जमा करी, समय कितना है, 6 वर्स, टाइम कितना है, 6 वर्स है, प्रिंसिपल कितना है, तो प्रिंसिपल दिया गया है, 21,250, 21,250 उसके बाद मूलधन दिया गया है 26,300 मूलधन यानि कि एमाउंट दिया गया है 26,250 आप से पूछा गया है कि दर कितनी हो जाएगी दर कितनी हो जाएगी अच्छा प्रिंसिपल पता है एमाउंट पता है साधरण ब्यार निकाल सकते हैं बिलकुल 26,000 से 21,250 घटा देंगे तो कितना आजाएगा 2,0,0,5 से 5 गया 0,3 में से 2 जाएगा 1,6 में से 1 जाएगा 5,2 से 2 गया कुछ ने 51,500 रुपए हमको क्या मिल गया ब्याज मिल गया, सिंपल इंट्रेस्टिक 500 मिल गया, खतम कोईश्चान, एसाई बराबर कितना होता है P into R into T बटे का 100, ब्याज के अस्थान पर रखेंगे 51,00 रुपए, प्रिंसिपल है मेरा 21,250, रेट हमको बताना है, टाइम है हमारा कितने वर्स, टाइम है हमारा 6 वर्स, और बटे का कितना हो जाएगा, 100 हो जाएगा, 1,0 से 1,0 कैंसिल हो गया है, अब क्या करेंगे बताओ, अब क्या करेंगे भाई जरा बता दीजिए, देखे ये बटे में इस तरफ आएगा, गुडे में इसकों काट भी सकते हैं, यहां काटेंगे 2,5,10 और 2,3,6, ठीक ना, अब देखे बटे एक मानेंगे, और 3,1 क्या कराएंगे, गुडा करा देंगे, इधर हो जाएगा 51,00, गुडे का 5, और इधर आपका बचेगा, 3,R, 3,R में आप अगर इससे गुडा करोगे, 3,R में आप अगर किससे गुडा करोगे, 25,3,15, 5,6, लाग गया, 1,3,6, 1,7, 3,1,3,6, 3,6, 63,75,R हो गया, यह बटे में गुडे में इस तरफ आएगा, बटे में हो जाएगा, तो कि गांगे, यहां से, तो कितनी बार जाएगा, 5 से चला जाएगा, 5 एककम 5, 5, 2,10, 5,7, 5,25, 2,5, 5,1,5, 12,75, बटे में कितनी बार जाएगा, 5,2,10, 2,27, हो गया, 5,1,5, 5,2,10, 12,100 आ गया, कितना आ गया, 12,100 आ गया, चलिए, वह वह पांच एककम 5, 5,2,10, 2,0, बचा, 2,0 लो काट लेंगे ठीक है ना अब इसको लगाईए इसको लगाईए कितना हो जाएगा जल्दी से लगाईए जल्दी से लगा दीजी कितना हो जाएगा काट के फटाक से बता दीजी बही 255 का अगर आप लोग 255 से भाग करोगे 255 से तो कितना आ जाएगा जल्दी से बता दीजी अरे भाई चार बार पूरा पूरा जा रहा है 4% रेट हो जाएगी दर कितनी हो जाएगी 4% हो जाएगी राइट एंसर हो जाएगा 4% is my correct answer समझ में आ रहा है की नहीं आ रहा है चलिए अगला कुईशन क्लास केवल सधर ब्याय चक्रदी ब्याय की concept के ऊपर थी केवल concept के ऊपर थी बस बाट की कुछ नहीं था question में देखा question और solve कर लिया question चलिए qeotion कहा गया है की बावन सो रुपए का प्रिंसिपल है आपका बावन सो रुपए बावन सो रुपए का दर कितनी दी गई है बीस परसेंट दर दी गई है आपको बीस परसेंट और समय दिया गया है दो वर्स आप से पूछा क्या गया है आप से पूछा गया साधरणव्याच चक्रदिव्याच क्या क्या हो जाएगा SI बताना है और आपको CI बताना है ये सब कितना हो जाएगा जल्दी से बता दीजी दो और से का पूछा कुछ नहीं करेंगे 4 0 बना लेंगे 4 खाना बना लेंगे ये बन गया मेरे 4 खाना अब हमको पता है इसमें प्रिंस्पल रखते हैं कितना हो जाएगा 52 रुपे हो जाएगा 10 20 परसेंट है तो 20 परसेंट का मतलब एक बटे 5 अब एक बटे 5 यहाँ पर लिखेंगे एक बटे 5 यहाँ पर लिखेंगे अगर 2.21 का एक बटे 5 पांच रिखोगे तो कितना आजाएगा 5 लिखा 5 युखर है एक सो चालीस 140 यहां पर आजाएगा 140 का एक बटे 5 निकालोगै तो कितना हो जाएगा 5 दूनी 10 पर 14 चालीस 18 बस अब साधारवे ब्याच पूछे हैं तो 14 दूना 28 साधक्रति कोड़ाई है कितना हो जाएगा 180 क्लिए है ना मä λέ़त चार खानेày याद रखने पहले में प्रिंसपल दूसरे में जो आएगा वो आएगा तुम्हारा इधर उस वर और यह एक साल का होगा कितरे साल का होगा एक साल का होगा ठीक है न यह एक साल का होगा क्लियर और तुम्हारा नीचे जो आएगा वह अंतर होता है यह क्या होता है अंतर होता है एक लास्ट कुश्चन देखते हैं आज का फिर क्लास को वाइंड अप करेंगे ठीक है न चलिए अगला question आज का last number question पिकल अच्छे वाले question आएंगे कल अच्छे question solve करेंगे ठीक है ना concept आप आज समझ लीजी फिर कल अच्छे question solve करेंगे मेरे दोस्त दिक्कत मतलेना ये class DELEED ही नहीं किसी भी level का exam हूँ किसी भी level का exam हूँ वहाँ पर ये trick लगा देना 100% आपका answer right आएगा 100% आपका answer right आएगा और कल मैंने बताये था कि आप धीरे धीरे कोई चीज सीखोगे तब आपको समझ में आजाएगा आप समझो कि एक रात में सब परड़ा रहें तो नहीं कर सकते हो ऐसा ठीक नहीं अगल्या question देखें, क्या रहा है question ुवर्षे कमार है कि एक डूर्च कितनी है आपकी 25% रेट कितनी है 25% आपकी रेट है टाइम है दो वर्स तो पूछा गया है आपसे एमाउंट कितना हो जाएगा चक्रबिर्धी मिस्त्रधन कितना हो जाएगा यह नि चक्रबिर्धी कितना है बारा हजार तो बारा हजार अब 25 का मतलब एक बटे चार करके देख लेना एक बटे चार तो यहां पर लिखेंगे एक बटे चार यहां पर लिखेंगे एक बटे चार बारा हजार का एक बटे चार निकाल के बताईए कितना हो जाएगा बारा हजार का एक बटे चार कितना हो जाएगा बहुत जल्दी से बताइए 4,78,4,25, 20 कितना हो जाएगा जल्दी से बताइए 750, 750, चक बर्दी में सिलहर पूछा था जोड़ लो 12,000 में 6,000 जोड़ोगे 18,000, 18,750, 18,750 मेरा परमसत्य एंसर हो जाएगा राइट एंस लो जाएगा ठरहजा साथ सुपच्चास तो आई होप कि आपको ये वीडियो बहुत ज़्याद समझ में आई होगी अगर समझ में आई तो वीडियो कर देना लाइक दोस्तों के साथ कर देना सेयन मिलते हैं नेक्स वीडियो के साथ तब तक लिए जय हिंजा भारातों बंदे मातरम